नमस्कार, आप सभी का बेहद स्वागत है C I E T N C E R T के लाइव फोन इन इंटरैक्टिव कार्यक्रम में। सामाजिक विज्ञान के इस कार्यक्रम में कक्षा 10 के सभी छात्र हमारे साथ जुड़ सकते हैं, बातचीत कर सकते हैं और हम जिस विषय पर बातचीत करने वाले हैं वो है Quit India Movement. आप सभी ने इस मूवमेंट के बारे में सुना होगा, बहुत से स्वतंत्र सेनानी इस मूवमेंट से जुड़े हुए थे और बहुत कुछ है इस मूवमेंट के बारे में जानने के लिए। तो हमारे साथ एक मेहमान मौजूद हैं जिन्हें बेहद खुशी होगी आपके सभी सवालों का जवाब देकर। अगर आपके पास कोई भी सवाल है, कुछ पूछना चाहते हैं तो बहुत सारे माध्यम हैं जिनसे आप हमसे जुड़ सकते हैं। थोड़ी देर में उन सभी माध्यमों को आप तक पहुंचाया जाएगा, आपकी स्क्रीन पर फ्लैश किया जाएगा, तो अपने सवाल हम तक ज़रूर पहुंचाइएगा। चलिए आपका परिचय करवाएंगे हमारी मेहमान से। हमारे साथ है डॉक्टर कुमारी रोहिणी। स्वागत है मैम आपका।
Thank you, thank you.
Thank you ma'am. Ma'am है assistant professor, department of education in social sciences, NCERT New Delhi से। तो चलिए मैम से जानते हैं ये जो Quit India Movement है इसके बारे में आज हम क्या जानने वाले हैं। मैम
देखिए तन्वी, ये एंड सबसे पहले स्टूडेंट्स को हाँ वेरी गुड गुड इवनिंग। सबसे पहली बात तो है कि आपको Quit India Movement के बारे में समझना होगा कि ये कांग्रेस के द्वारा भारत में ब्रिटिश सत्ता को दी जाने वाली अंतिम चुनौती थी और इसे इतना महत्वपूर्ण इसीलिए माना जाता है कि इस आंदोलन में महात्मा गांधी ने करो या मरो का नारा दिया। अर्थात या तो इससे पहले उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में के लाहौर अधिवेशन में कांग्रेस ने अपना लक्ष्य पूर्ण स्वराज घोषित किया था। उस लक्ष्य को मद्देनजर रखते हुए इसमें कहा गया कि प्रत्येक भारतीयों से ये एक्सपेक्टेशन है कि वो भारत की स्वतंत्रता के लिए संघर्ष करे और अंतिम सांस तक संघर्ष करे और उसके लिए अपनी प्राणों की आहुति भी देनी पड़े तो वो दे, किंतु ब्रिटिश साम्राज्य साम्राज्य को, जो कि भारत के लिए बहुत ही एक शोषणकारी साम्राज्य था, शासन था, उसको ख़त्म किया जाए। तो आप देख सकते हैं कि एक नेशनलिज्म का एक डिपिक्शन है। और Quit India Movement के सत्तर साल पूरे होने पर भारत सरकार ने ये स्टैम्प टिकट्स जारी किए थे। आइडल्स ऑफ सेवन मार्टर्स, ये पटना के सचिवालय के प्रांगण में ये सात शहीदों की, जो कि पटना सचिवालय पर उस समय जो एक कलेक्टर ऑफिस था उस पे भारत का झंडा फहराने का, यूनियन जैक उतार के भारत का झंडा फहराने के समय प्रयास कर रहे थे और उस समय मारे गए थे सातों। उनका हाँ, आइडल्स इंस्टॉल किया गया है पटना सचिवालय के प्रांगण में। तो अब हम थोड़ा बैकग्राउंड जान लेते हैं कि क्या रीज़न था इसको शुरू होने का। तो 8 अगस्त 1942 को महात्मा गांधी ने एक मंत्र दिया, करो या मरो, बॉम्बे के ग्वालिया टैंक मैदान से। हम्म, किंतु इससे पहले कि हम्म, वो पूरा प्लान बना पाते, पूरा कार्यक्रम बना पाते इस आंदोलन का, उससे पूर्व ही ब्रिटिश शासन ने उनको और सारे महत्वपूर्ण कांग्रेसी नेताओं को अरेस्ट कर लिया, क्योंकि शायद वो चाहते नहीं थे कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर के समय कोई आंदोलन हम्म, उनको डिस्टर्ब करे। तो इस बार चूँकि गांधी जी को पहले से भी लग रहा था कि ऐसा कुछ हो सकता है, तो उन्होंने कहा भी था कि यदि जनता अपने से खुद से डिसीजन ले, यदि हम लोगों की गिरफ्तारी हो जाती है तो जब ये बगैर कार्यक्रम तय किए जब ये लोग अरेस्ट हो गए तो जनता ने अपने हाँ हिसाब से अपने कार्यक्रम को तय किया और संघर्ष के संघर्ष की भी संघर्ष को आगे बढ़ाया। इसके कारणों के बारे में के में चर्चा करें तो क्रिप्स क्रिप्स मिशन की असफलता, सेकेंड वर्ल्ड वॉर और ब्रिटिशों का एटीट्यूड भारतीयों के प्रति, economic hardship, influence of national leaders, repression and suppression, inspiration from global events, youth and students participation and Gandhian philosophy, इस मूवमेंट के कुछ महत्वपूर्ण कारण माने जाते हैं। इनमें पहला रीज़न को आप कभी डिस्कस कीजिए तो क्रिप्स मिशन 1942 में ही आया था। उसमें क, उसका कहना था कि आप भारत में जो भी डिमांड है, जो भी पॉलिटिकल अभी टर्मोइल चल रहा है, उसको सेटल डाउन करने के लिए। तो इसने पूर्ण स्वतंत्रता के लिए का दूर की बात, इसने कहा बस डोमिनियन स्टेटस दे देंगे। डोमिनियन स्टेटस का मतलब है कि ब्रिटिश सरकार आपके ऊपर रहेगी, कुछ मामलों में आपको आ, लेने की निर्णय लेने की आज़ादी होगी। और दूसरा सबसे बड़ी बात कि इसने पाकिस्तान के डिमांड को इनडायरेक्टली स्वीकार किया। तो इस वजह से, और उस समय कांग्रेस भारत के विभाजन के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं थी, तो इस वजह से क्रिप्स मिशन को सभी ने डिमांड को न, इसके जो भी प्रस्ताव थे सबने खारिज कर दिया, चाहे वो कांग्रेस हो चाहे मुस्लिम लीग हो।
जी।
फिर सेकेंड वर्ल्ड वॉर के में हाँ ब्रिटिशों का एटीट्यूड देखें तो ब्रिटिशों की हार हो रही थी जापान के द्वारा साउथ ईस्ट एशिया में, और वो बिल्कुल वहाँ की जनता को बिल्कुल मरने की हालात में छोड़ करके सिर्फ उन्हें मतलब थी ब्रिटिश वाइट पॉपुलेशन से, और वहाँ पे मरने को छोड़ के जापानियों के हाथों ये लोग सरेंडर करके भागे जा रहे थे।
जी।
और सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम तो तब हुई जब सिंगापुर पे कैप्चर करने के बाद जापान कोलकाता पे बम बरसाने लगा। कोलकाता से उस समय बहुत लोग, दो लाख लोग भाग के बिहार आ गए। तो और जिस तरह का व्यवहार था सेकेंड वर्ल्ड वॉर में कि उनको मरने के हालत में छोड़ करके भाग जाना, और सबसे बड़ी बात कि अन्न, हाँ, अन्न का एक अन्न भारत के लोगों के लिए चाहिए था तो इसे ब्रिटिशर्स युद्ध के मोर्चे पे भेज रहे थे। तो इस वजह से भी इंडियन पॉपुलेशन को काफ़ी प्रॉब्लम हुई। इकोनॉमिक हार्डशिप में देखिए तो जैसा मैंने बताया कि अनाजों को ज़्यादा बाहर भेजे जाने से यहाँ अनाजों की किल्लत हो गई और बहुत ज़्यादा अनाजों के दाम मुनाफाखोरी के कारण और जमाखोरी के कारण दाम, अनाजों के दाम काफ़ी बढ़ गए। आपने 1943 के बंगाल, बिहार और उड़ीसा का फेमाइन भी सुना होगा, जिसमें 50 लाख लोग मारे गए थे।
जी। मारे गए थे।
हम्म, वो कहा जाता है कि ब्रिटिश के इसी एटीट्यूड का परिणाम था। इन सबके इन सबके विरोध में ये आंदोलन था। फिर यूथ पार्टिसिपेशन की आप देखिएगा तो जयप्रकाश नारायण, राम मनोहर लोहिया, इसके प्रभावती गुप्ता, ये सब जितने सरोजिनी नायडू, जब पंडित जवाहरलाल नेहरू, ये लोग सभी यंग थे। हम्म, ये अब आज़ादी से हम्म, नीचे किसी भी चीज़ पे कॉम्प्रोमाइज़ करने को तैयार नहीं थे और शायद इन लोगों का जो एंथुसियाज्म था, उत्साह को देख के ही गांधी जी ने ग्वालियर टैंक मैदान में बोला था कि अंग्रेजों भारत छोड़ो, हम्म, और ये जैसे भी हालत में है, हाँ, अराजकता की स्थिति में है तो अराजकता की स्थिति में ही सही, इसे छोड़ करके अब चले जाओ। यहाँ पे आप गांधीयन फिलॉसफी में थोड़ा सा कहते हैं ना एक प्रस्थान का बिंदु देखेंगे कि जहाँ गांधी जी अहिंसा के पुरजोर समर्थक थे और हिंसा के विरोधी थे, लेकिन इस आंदोलन के दौरान जितने भी हिंसा हुई, हिंसक घटनाएँ भी हुई हैं बिहार के बेतिया में या फिर मुंगेर में, जमालपुर में, उन्होंने एक सिंगल वर्ड उनसे हिंसा के अगेंस्ट नहीं बोला। और तो उन्होंने कहा कि ब्रिटिश राज ने जो हिंसा की उसके अगेंस्ट ये एक क्रिया की प्रतिक्रिया थी।
जी।
तो इसी वजह तो ये एक आप एक प्रस्थान बिंदु देखेंगे। ऑब्जेक्टिव ऑफ दिस मूवमेंट जैसे मैंने बता दिया आपको कि हाँ बिल्कुल पूर्ण समाप्ति और अपना राज हो, जिसमें कि हाँ सारे स्त्री पुरुष, हाँ कास्ट का कोई, सारे धर्म सा, सारे धर्म जाति के लोग बराबर हो और उनके बराबरी के अधिकार हों, ऐसे सत्ता की स्थापना हो, कोई काला गोरे किसी चीज़ का अपार्थाइड ना हो, इस टाइप का शासन की स्थापना करना था उद्देश्य।
जी।
फिर उसके बाद द Quit India Movement के पीपल के सेक्रीफाइसेस और रेजिलियंस। यदि आप देखिएगा इस इस आंदोलन में सरकार ने इनिशियल दो महीनों में नब्बे हज़ार लोगों को अरेस्ट किया।
जी।
कि कहा जाता है और सिवान जैसे बिहार के कुछ एरिया में और बलिया जैसे एरिया में यूपी के बलिया के एरिया में हवाई फायरिंग करवाई गई भीड़ को कंट्रोल करने के लिए। इसी वजह से कहा जाता है कि कुछ जैसे महाराष्ट्र के तमलुक में, वेस्ट बंगाल के तलचर में और यूपी के बलिया में भी समानांतर सरकार की स्थापना हो गई थी, जहाँ लोग लोगों ने गुस्से में सरकारी तंत्र को ख़त्म ही कर दिया था और अपनी सत्ता स्थापित कर दी।
जी। मैम, Quit India Movement के बारे में बहुत कुछ है जानने के लिए और जैसा आपने बताया कि पूर्ण स्वराज चाहिए था और गांधी जी ने बहुत सारे प्रयास किए और बहुत सारे स्टूडेंट्स ने, यूथ ने, औरतों ने पूरा प्रयास किया ताकि भारत पूरी तरह से स्वतंत्र हो जाए और जो ब्रिटिशर्स हैं वो यहाँ से चले जाएं और उनका ये जो प्रयास था वो सफल भी हुआ। तो इसीलिए हम आज आज आज़ाद बैठे हैं। मैम बेहद धन्यवाद, आज आपने हमें एक बार फिर से Quit India Movement के बारे में इतना कुछ जानकारी दी, उसके लिए धन्यवाद।
Thank you Tanvi.
Thank you सभी दर्शकों का भी हमारे साथ जुड़ने के लिए। उम्मीद करते हैं आपको पसंद आया होगा। इस चैप्टर Quit India Movement के बारे में आप और पढ़ सकते हैं। कोई भी आप सवाल पूछना चाहें, कुछ भी डाउट हो आपके, तो आप हमसे जुड़ भी सकते हैं। इसी के साथ ये सामाजिक विज्ञान का कार्यक्रम हम यहीं समाप्त करते हैं और थोड़ी देर में लेकर आएंगे विज्ञान का कार्यक्रम जिसपे हम बातचीत करेंगे नेचुरल रिसोर्सेज पर। कक्षा 9 के सभी छात्र हमें देख सकते हैं ई विद्या चैनल नंबर 9 पर, तो आप उन्हें देखना बिल्कुल मत भूलिएगा। और मैं हूं तन्वी खुराना, अभी आपसे मांगूंगी इजाज़त। अपना ध्यान रखिएगा and I really hope that you have a great day ahead. Thank you, नमस्कार।